हमारे सरीर में ऐसा कौन सा दर्द है जो सबसे जादा दर्द देती है और पानी में रहने के बाद हातों में रिंकल क्यों पड़ जाते हैं और बाइक के डिस्क ब्रेक की प्लेट में छेद क्यों होते हैं यह सारे फैक्ट मैं आपको बताऊंगा उससे पहले आपके लिए एक तो एक सेट ने अपने नोकर से पूछा कि घड़ी में कितने बज रहे हैं नोकर को मजाक सुजा उसने कहा सुई के उपर सुई है जितना बजने वाला है उतने बजने में उतने ही मिनट बाकी है दोस्तो सेट तो समझ गया पर क्या आप बता सकते हैं कि घड़ी में कितने बज़े हैं अगर आपको एंसर पता है तो कमेंट में जरूर बताईएगा अब बारी एफेक्ट्स की सो पहले के टाइम में डिस्क ब्रेक की प्लेट में छेद नहीं होते थे तब वो प्लेट बहुत गरम हो जाते थे इसलिए प्लेट में से हवा को आर पार करने के लिए अभी के टाइम में इसमें छेद होते हैं और पानी में रहने के बाद आपके फ पानी में रहने के बाद हातों में रिंकल क्यों पड़ जाते हैं और बाइक के डिस ब्रेक की प्लेट में छेद क्यों होते हैं यह सारे फैक्ट मैं आपको बताऊंगा उससे पहले आपके लिए एक चैलेंज है तो एक सेट ने अपने नोकर से पूछा कि घड़ी में कितने जैते थे तब वह प्लेट बहुत गरम हो जाते थे इसलिए प्लेट में इस हवा को ढरने के अभी टाइम में छेद होते हैं और पानी में से रिंकल पर जाते हैं वो इसलिए ता कि हाथ बाव में गृप by सके और आ आप पानी में फिसलने से बत जाDIO हातोंगास अब मैं आप लाइक तो करें सकते हो